Hey guys, welcome to my channel. आज जिस Movie की बात करेंगे वो एक कोरियन Movie है। एक psycho आदमी एक कपल के पीछे हाथ धोकर पड़ जाता है। उस कपल के साथ क्या होता है ये जानने के लिए वीडियो एंड तक देखना और पसंद आए तो please like, share and subscribe भी ज़रूर कर दीजिए। ये Movie है एक कपल के बारे में। yoon hee part time translation की जॉब करती है। उसका पति je young राइटर है। अपनी नोवेल के लिए वो कई दिनों से पब्लिशर ढूंढ रहा है। आज एक पब्लिशर को उसकी नोवेल पसंद आई थी और उसने कॉन्ट्रैक्ट साइन भी कर लिया था। ये बात जानकर yoon hee बहुत खुश हो जाती है। कुछ दिन में उन दोनों की फर्स्ट वेडिंग एनिवर्सरी आने वाली थी। अपनी एनिवर्सरी और je young की सक्सेस सेलिब्रेट करने के लिए दोनों तीन दिन की पिकनिक प्लान करते हैं और निकल पड़ते हैं। रास्ते में कॉफ़ी पीने के लिए दोनों एक रेस्टोरेंट में जाते हैं। je young कॉफ़ी लेने जाता है। yoon hee देखती है कि एक आदमी उसे एकदम अजीब तरीके से देख रहा है। वो उस पे से नज़र ही नहीं हटा रहा है। yoon hee अनकंफर्टेबल हो जाती है। je young के आते ही वो उस आदमी के बारे में उसे बताती है। जैसे ही je young उसे देखता है तो वो आदमी वहां से नज़र हटा लेता है और चला जाता है। je young yoon hee को परेशान ना होने को कहता है। दोनों वापस गाड़ी में आते हैं और जैसे ही je young गाड़ी स्टार्ट करता है तभी एक आदमी बीच में आ जाता है और गाड़ी के साथ टकरा जाता है और गिर जाता है। दोनों देखते हैं ये वही आदमी है yoon hee को घूर रहा था।
तो जो।
पूरी Movie में उसका नाम नहीं बताया गया है पर हम उसे psycho कहेंगे। वो psycho दोनों से गाड़ी में लिफ्ट मांगता है और पीछे बैठ जाता है। ना चाहते हुए भी दोनों को उसे लिफ्ट देनी पड़ती है। कुछ देर बाद psycho कहता है, तुम दोनों कब तक जिंदा रहने वाले हो, बताओ मुझे। दोनों ये सुनकर चौंक जाते हैं। वो फिर से कहता है, मैंने अभी तक डिसाइड नहीं किया है कि मैं तुम दोनों को मारूं या नहीं। je young गुस्सा होकर उसे गाड़ी से उतर जाने को कहता है। psycho उसे माफी मांगता है और कहता है, मैं मजाक कर रहा था। होटल आते ही je young गाड़ी रोक देता है और psycho को उतर जाने के लिए कहता है। psycho गाड़ी में से उतर जाता है और कहता है, मैं कभी मजाक नहीं करता। ऐसा बोल के वो चला जाता है। दोनों उस पर ध्यान नहीं देते हैं। फिर पूरा दिन वो बीच पर घूमते हैं और बहुत एंजॉय करते हैं। रात में उनके रूम में कोई पत्थर फेंक कर विंडो का ग्लास तोड़ देता है। दोनों को लगता है किसी ने मजाक किया है। दूसरे दिन रास्ते में एक गाड़ी अचानक उन दोनों की गाड़ी के सामने आ जाती है और उसे टकरा जाती है। फिर आगे जाके उनकी होटल के सामने फिर से वही गाड़ी आ जाती है। दूसरी बार ऐसा होने पर je young गुस्सा हो जाता है और उस गाड़ी के पास जाता है। वो देखता है कि वो गाड़ी psycho ही चला रहा था। गुस्से में आके वो उसे बहुत मारता है। आसपास के लोग उसे रोकने लगते हैं। फिर दोनों होटल में जाते हैं। je young पूल में होता है तभी पीछे से psycho आ जाता है और उसे पानी में डुबा देता है। je young उसकी पकड़ में से छूटने की कोशिश करता है पर वो छूट नहीं पाता है। उसकी सांसें रुकने ही वाली थी तभी psycho उसे छोड़ देता है और वहां से भाग जाता है। je young उसके पीछे जाता है तो बाहर उसे पुलिस पकड़ लेती है। je young ने psycho को मारा था, इसी का फायदा उठाकर उसने je young को फंसा दिया था। इसी बात का पता चलते ही yoon hee पुलिस स्टेशन जाती है je young को छुड़ाने। कोई रास्ता ना देखकर वो psycho के साथ सेटल कर लेती है।
कि अब तीन दिन वो psycho उन्हीं के साथ रहेगा। इस तरह je young छूट जाता है, लेकिन सेटलमेंट की बात उसे ज़रा भी पसंद नहीं आई थी, पर उनके पास कोई और रास्ता भी नहीं बचा था। पूरे दिन वो दोनों psycho को झेलते हैं और रात में मौका मिलते ही वहां से भाग जाते हैं। रास्ते में उनकी गाड़ी खराब हो जाती है। मैकेनिक के पास जाकर उनको पता चलता है कि किसी ने जानबूझकर गाड़ी खराब की है। दोनों समझ जाते हैं कि ये psycho का ही काम है। फिर दोनों नाश्ता करने रेस्टोरेंट में जाते हैं। yoon hee वॉशरूम जाती है। काफ़ी देर हो जाने के बाद भी जब yoon hee वापस नहीं आती है तो je young को शक होता है और वो वॉशरूम जाता है। yoon hee की पर्स वहीं पड़ी थी, पर वहाँ yoon hee नहीं थी। je young घबरा जाता है और पागलों की तरह उसे यहाँ वहाँ ढूंढता है। आखिर में हार मानकर वो पुलिस स्टेशन जाता है। इंस्पेक्टर कहता है कि yoon hee को खोए हुए 24 आवर्स नहीं हुए थे, इसीलिए कंप्लेन नहीं की जा सकती थी। वो रात पुलिस स्टेशन में ही गुजारता है। थोड़ी देर बाद पुलिस स्टेशन में किसी का फ़ोन आता है, पर पुलिस फ़ोन उठाता नहीं है। je young फ़ोन उठाने के लिए खड़ा होता है तो वो देखता है कि उसके हाथ हथकड़ी से बंधे हुए थे। फिर भी वो कोशिश करता है और फ़ोन की तरफ जाता है तो उसे वो इंस्पेक्टर की लाश पड़ी हुई दिखती है। उसका बेरहमी से खून किया गया था। वो फ़ोन उठाता है तो सामने से psycho बोलता है, तुमने भागकर अच्छा नहीं किया। वो उसे एक जगह आने को कहता है और वार्निंग भी देता है, अगर कोई चालाकी की तो yoon hee की हालत भी इंस्पेक्टर जैसी होगी। फिर je young इंस्पेक्टर की चाबी लेके हथकड़ी खोल देता है और तुरंत गाड़ी लेके वहां जाता है। तभी उसकी गाड़ी के सामने psycho ट्रक लेके आ जाता है और उसका एक्सीडेंट कर देता है, पर je young कैसे भी करके बच जाता है। वो दूसरी गाड़ी में लिफ्ट लेके ट्रक के पीछे जाता है। ट्रक के पास जाकर जैसे ही वो अंदर देखने की कोशिश करता है तो पीछे से psycho उसके सिर में डंडा मार देता है और je young बेहोश हो जाता है। होश आने पर वो अपने आप को बंधा हुआ पाता है और सामने yoon hee की हालत भी वैसी ही थी। तभी psycho आता है और je young को कहता है, मैंने तुमसे कहा था मैं तुमको मार दूंगा, पर अब मैं तुम्हें नहीं मारूंगा, लेकिन एक शर्त पर, तुम्हें अपनी ही वाइफ को मारना होगा। तुम्हें मुझे कहना होगा मेरे लिए तुम मेरी वाइफ को मार दो। वो je young को ऐसा बोलने पर मजबूर करता है और उस पर टॉर्चर करता है, लेकिन je young उल्टा खुद को ही मार देने को कहता है, ना कि अपनी वाइफ को। एक आदमी वहां से गुजर रहा था। कुछ आवाज़ आने पर वो वहां आता है। वो psycho को पूछता है कि ये किसकी आवाज़ आ रही है। psycho उसे अपने साथ ले जाता है और उसे भी मार देता है। यहाँ yoon hee अपने हाथ में बंधी हुई रस्सी तोड़ने में कामयाब हो गई थी और जैसे ही psycho अंदर आता है तो उसे डंडे से मारती है। फिर je young को छुड़ाकर दोनों वहां से भाग जाते हैं, पर psycho ट्रक लेके दोनों के पीछे जाता है और रास्ते में जो भी कार्स आती है उन्हें भी टक्कर में ले लेता है। रास्ते में टेलीफोन बूथ देखकर yoon hee पुलिस को फोन करती है। तभी ट्रक वहां आ जाती है और psycho ट्रक को फोन बूथ में घुसा देता है। je young yoon hee को बचा लेता है पर खुद फंस जाता है। फिर वहां पुलिस आती है। psycho कहीं भाग गया था और je young को हॉस्पिटल में लाया गया था। उसके रूम के बाहर भी सिक्योरिटी के लिए एक पुलिस को रखा गया था।
वो दोनों कल वापस घर जाने वाले थे, लेकिन दोनों को पता नहीं था कि आज का दिन उस पर बहुत भारी पड़ने वाला है। फिर हम देखते हैं कि psycho ने एक आदमी को उसके ही घर में बांध रखा था और फिर वो उसके फेस पे आग लगा देता है और वही हॉस्पिटल में जाता है जहां yoon hee और je young है। yoon hee को डॉक्टर का कॉल आता है और वो डॉक्टर से मिलने जाती है। लिफ्ट में उसे जाते देख psycho भी उसके पीछे जाता है। psycho को देखकर yoon hee डर जाती है और ये सीन यहीं कट हो जाता है। बहुत देर हो जाने पर yoon hee वापस नहीं आई थी, इसीलिए je young बाहर खड़े पुलिस से बात करता है और पुलिस उसे ढूंढने जाता है। उसके जाने के बाद psycho je young के रूम में आता है और रूम लॉक कर देता है और je young को मारता है। वो टीवी का वॉल्यूम फुल कर देता है ताकि किसी को पता ना चले। psycho je young को बहुत मारता है और कहता है, हाँ बोलो, मुझे कहो कि मैं तुम्हारी वाइफ को मार दूं। लेकिन je young हाँ नहीं बोलता है। बहुत टॉर्चर करने पर भी je young खुद को मार देने के लिए ही कहता है। फिर psycho उसे एक सरप्राइज देता है और एक बैग उसके पास फेंकता है। je young देखता है तो उसमें yoon hee का कटा हुआ सिर था। psycho ने उसे मार दिया था। psycho उसे नाइफ देता है और कहता है, इससे मैंने तुम्हारी वाइफ को मारा है, तुम मुझे मारना चाहते हो पर तुम ऐसा नहीं कर पाओगे क्योंकि तुम डर रहे हो। वो ऐसी ऐसी बातें करके je young को उकसाता है। je young भी अपने आप पे कंट्रोल नहीं कर पाता है और नाइफ से उसे मार देता है और yoon hee का सर गोद में लेके बहुत रोता है। थोड़े दिन बाद je young ठीक हो जाता है। उसका डॉक्टर उससे बात करने की कोशिश करता है पर वो ज़्यादा कुछ बोलता नहीं है। हम देखते हैं कि je young अब पहले जैसा नहीं रहा है, उसका बिहेवियर भी बदल चुका है। हॉस्पिटल से डिस्चार्ज मिलने के बाद वो एक गाड़ी रोकता है। गाड़ी में एक कपल को देख के वो लिफ्ट मांगता है और गाड़ी में बैठ जाता है। वो उस कपल को अजीब तरह से देखता है। शायद yoon hee के मरने का उस पर बहुत गहरा असर पड़ा था कि उसकी दिमागी हालत ठीक नहीं थी। शायद अब वो भी psycho बन गया था और उसी की तरह वो कपल के साथ भी वही करने वाला था जो उसके साथ हुआ है। इस तरह ये Movie पूरी होती है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ थोड़ा सपोर्ट कीजिए और मेरी चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।